नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ऑल एग्जाम गाइड गुरु पर। दोस्तों आपके लिए इस वीडियो में साइंस के क्वेश्चंस का पीडीएफ लेकर आए हैं हम। इस वीडियो में आपके लिए लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पर साइंस के जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन प्रश्नों को लिया गया है, तो पूरा वीडियो देखिए, फ्री वीडियो है, अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ्स की लिंक दे दे रहा हूँ, लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर वन, मनुष्य के शरीर में एंट अमीबा हिस्टोलिका कहाँ पाया जाता है? क्या उत्तर हो जाएगा? मनुष्य के शरीर में एंट अमीबा हिस्टोलिका कहाँ पाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा मनुष्य के शरीर में एंट अमीबा हिस्टोलिका आंतों में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पेचिस या अमीबॉइसिस के लिए हिस्टोलिका कहाँ पाया जाता है? पेचिस या अमीबॉइसिस के लिए हिस्टोलिका कहाँ पाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा पेचिस या अमीबॉइसिस के लिए हिस्टोलिका जो है ऑप्शन नंबर एंट अमीबा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मच्छर से मलेरिया परजीवी का जीवन चक्र किसने खोजा था? मच्छर से मलेरिया परजीवी का जीवन चक्र किसने खोजा था? तो मच्छर में मलेरिया परजीवी का जीवन चक्र जो है रोनाल्ड रॉस ने खोजा था। राइट आंसर हो जाएगा रोनाल्ड रॉस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया अगला प्रश्न, सीलेंट्रेटा संघ को अन्य किस नाम से जाना जाता है? सीलेंट्रेटा संघ को अन्य किस नाम से जाना जाता है? राइट आंसर क्या है? तो सीलेंट्रेटा संघ को अन्य किस नाम से? तो ऑप्शन नंबर निडेरिया संघ के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, कोरल रीफ प्रवाल भित्ति का निर्माण किसके द्वारा होता है? कोरल रीफ प्रवाल भित्ति का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो ऑप्शन नंबर सीलेंट्रेटा वर्ग के जंतुओं के द्वारा कोरल रीफ या प्रवाल भित्ति का निर्माण होता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया अगला प्रश्न। प्रश्न है, किसके अधपके मांस को खाने से फीताकृमि मनुष्य की आंत में पहुंच जाता है? किसके अधपके मांस को खाने से फीताकृमि मनुष्य की आंत में पहुंच जाता है? तो सुअर का अधपका मांस अगर खाते हैं तो फीताकृमि मनुष्य की आंत में पहुंच जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोलकृमि या सूत्रकृमि को किस संघ के अंतर्गत रखते हैं? गोलकृमि या सूत्रकृमि को किस संघ के अंतर्गत रखते हैं? तो गोलकृमि या सूत्रकृमि जो है निमेंथेलमिन्थीज, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, संघ के अंतर्गत रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, एस्कैरिस, एस्कैरिस द्वारा मनुष्य में कौन सा रोग उत्पन्न होता है? तो एस्कैरिस के द्वारा मनुष्य में एस्केरियासिस, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, रोग उत्पन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फेरेटिमा पोस्थुमा किसका वैज्ञानिक नाम है? फेरेटिमा पोस्थुमा किसका वैज्ञानिक नाम है? राइट आंसर क्या है? तो फेरेटिमा पोस्थुमा जो है केचुए का वैज्ञानिक नाम है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, केचुए में कौन सा रक्तवर्णक उपस्थित होता है? केचुए में रक्तवर्णक कौन सा उपस्थित होता है? राइट आंसर क्या है? तो केचुए में हीमोसाइनिन, ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। केचुए में कौन सा रक्तवर्णक उपस्थित होता है? तो हीमोसाइनिन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, किस जंतु में अश्रु ग्रंथि नहीं होती है? किस जंतु में अश्रु ग्रंथि नहीं होती है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा अश्रु ग्रंथि घड़ियाल में नहीं होती है। Right answer option number D प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सांपों की विष ग्रंथियां किसके जम समान होती हैं? सांपों में जो विष ग्रंथियां होती हैं वो किसके समान होती हैं? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो सांपों में विष ग्रंथियां जो हैं स्तनधारियों की वसा या तेल ग्रंथियों के जैसी होती हैं। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। कीटों की कितनी जोड़ी टांगें होती हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? कीटों की कितनी जोड़ी टांगें होती हैं? राइट आंसर क्या है? तो कीटों की तीन जोड़ी टांगें होती हैं। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मच्छर में लाल खून का उभर आना किस पर पोषण के कारण होता है? तो मच्छर में लाल खून का उभर आना परपोषण, स्तनधारी के परपोषण के कारण होता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेशम का उत्पादन किससे होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? रेशम का उत्पादन जो है वो किससे होता है? तो रेशम कीट, रेशम कीट जो होता है प्यूरा से। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। रेशम का उत्पादन रेशम कीट के प्यूरा से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिच्छू का विष कहां पर होता है? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? बिच्छू का विष कहां पर होता है? राइट आंसर क्या है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा बिच्छू का विष जो है डंक में होता है। ऑप्शन नंबर डंक इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तितली की आंखें रात में क्यों चमकती हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? तितली की आंखें रात में क्यों चमकती हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा टेपिटम लूसिडम के कारण। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। तितली की आंखें रात में क्यों चमकती हैं? टेपिटम लूसिडम के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ऑक्टोपस में भुजाओं की संख्या कितनी होती है? क्या उत्तर हो जाएगा? ऑक्टोपस में भुजाओं की संख्या कितनी होती है? राइट आंसर क्या है? तो ऑक्टोपस में आठ भुजाएं होती हैं, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तारा मछली स्टार फिश किस संघ का प्राणी है? क्या उत्तर है इस प्रश्न के लिए? तारा मछली स्टार फिश किस संघ का प्राणी है? तो राइट आंसर हो जाएगा तारा मछली स्टार फिश जो है इकाइनोडर्मेटा संघ का प्राणी है। ऑप्शन नंबर डी यहां सही उत्तर हो जाएगा। समुद्री घोड़ा किस वर्ग का उदाहरण है? क्या उत्तर है इस प्रश्न के लिए? समुद्री घोड़ा किस वर्ग का उदाहरण है? राइट आंसर क्या है? तो समुद्री घोड़ा जो है राइट आंसर हो जाएगा मत्स्य वर्ग का। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, मत्स्य वर्ग का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? संवेदना का संचालन शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में किसके द्वारा होता है? संवेदना का संचालन शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में किसके द्वारा होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा तंत्रिका ऊतक के द्वारा संवेदना का संचालन शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में होता है।
ऊंट का कुबड़ किस ऊतक का बना होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो ऊंट का कुबड़ जो है वसामय ऊतक का बना होता है। Option number D right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोटापा किसकी अधिकता के कारण होता है? क्या उत्तर हो जाएगा? मोटापा किसकी अधिकता के कारण होता है? तो मोटापा वसा ऊतक की अधिकता के कारण होता है। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दांत का शिखर किसका बना होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो दांत का जो ऊपरी भाग है, शिखर जो है, वो एनामेल, ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, का बना होता है। किस ऊतक के नख, खुर और सींग बने होते हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? तो नख, खुर और सींग जो है केराटिन के बने होते हैं। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरएच कारक ने अपना ये नाम किस जानवर से लिया है? क्या उत्तर हो जाएगा? आरएच कारक ने अपना ये नाम रीसस नाम के बंदर से लिया है। राइट आंसर है रीसस नाम का बंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। जन्म के बाद मानव के किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता? तो जन्म के बाद मानव शरीर के तंत्रिका ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? क्या उत्तर हो जाएगा? तो डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल वॉटसन और क्रिक ने दिया था। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर है। माता पिता के गुण उनकी संतानों में किसके द्वारा स्थानांतरित होते हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? तो माता पिता के गुण उनकी संतानों में जो है, राइट आंसर हो जाएगा किसके द्वारा? तो गुणसूत्र के द्वारा स्थानांतरित होते हैं। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है। पुरुष के पुरुषत्व के लिए कौन सा गुणसूत्री संयोजन उत्तरदायी है? तो पुरुष के पुरुषत्व के लिए एक्स वाई गुणसूत्र संयोजन जो है उत्तरदायी है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका प्रैक्टिस सेट पेपर। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने पीडीएफ की लिंक दे दी है, लिंक पर क्लिक करके पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। चैनल पर रोज रात में साढ़े आठ बजे हम साइंस की क्लास प्रोवाइड करते हैं फ्री, तो आप रोज मुझसे साइंस पढ़ने के लिए जुड़ सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। वीडियो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।